हाय, मैं विष्णु शर्मा और आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज़ InKhabar. Pataakha Film का रिव्यू लेकर आया हूं आपके लिए। Vishal Bhardwaj की फिल्म है रंगून के बाद एक दूसरी फिल्म आई और जैसा कि Vishal Bhardwaj जाते हैं कि एक नए सेटअप में जाते हैं, रंगून में एक बिल्कुल अलग किस्म का सेटअप था और ऐसे ही वो Pataakha में गए एक नए सेटअप के साथ। वेस्टर्न यूपी के साथ जो बॉर्डर मिला हुआ है राजस्थान का, करौली में रहते हैं चरण सिंह पथिक, करौली ज़िला है वहाँ का, महावीर जी के पास, तो वहाँ के गांव में रहते हैं चरण सिंह पथिक। उन्होंने एक कहानी लिखी थी दो बहनें, और बिल्कुल उसी परिदृश्य में उन्होंने कहानी लिखी, वहाँ के गांव की कहानी लिखी। गांव पे आपने दंगल भी देखी होगी, लेकिन आप दंगल एक कह सकते हैं सोफिस्टिकेटेड फिल्म थी। ये बिल्कुल बिल्कुल डीप गांव में घुस जाती है और वहाँ कैसे एक वर्ड होता है क्लेश, कलेश उसे बोलते हैं, कैसे छोटी-छोटी बातों पे झगड़े होते हैं। दो बहनों की कहानी है जिनका रोल किया है Sanya Malhotra दंगल वाली और Radhika Madan ने। कैसे इन दोनों ने, दो बहनों का जो रोल है वो उस तरह से कि वो छोटी-छोटी बातों में लड़ती हैं, एक दूसरे को फूटी आंखों नहीं सुहाती, कुत्ते बिल्ली की तरह लड़ती हैं, वो आपने ट्रेलर में भी देखा होगा। अब वो दोनों बहनें, एक उनके फादर हैं विजय राज ने उनका रोल किया, बापू के नाम से हैं, जो खदान का ठेकेदार है। और ऐसे में दोनों बहनों का जो अफेयर होता है, उसके बाद दोनों की शादी होती है, घर से भाग जाती हैं दोनों ही। और जब दोनों एक ही घर में पहुंचती हैं तब उन्हें पता चलता है कि जो उन्होंने फैसला लिया, उन्हें मालूम नहीं था कि वो दोनों भाई थे। और उनका फादर उससे पहले उनकी शादी कराने की कोशिश करता है, जब उसे पैसे की ज़रूरत होती है तो गांव के एक ऐसे पटेल से जिसकी शादी नहीं हो रही होती है, और दोनों से बार-बार उसकी शादी होने वाली होती है और भाग जाती है। तो इसमें जो रोल किया सूत्रधार का, वो रोल किया है Sunil Grover ने। Sunil Grover एक मूल कहानी में नहीं थे चरण सिंह पथिक की, लेकिन इसमें आप अब असली बात है कि फिल्म की कहानी को क्यों देखें, बहुत सिंपल सी कहानी है दोनों बहनों की। और क्लाइमैक्स जो होता है बहुत, वो भी बहुत छोटा सा क्लाइमैक्स है कि दोनों की जो लड़ाई है वो दोस्ती में कैसे बदलती है, सिंपल सी कहानी। असल ये है कि जो महानगरीय लाइफ में जी रहे हैं लोग, उनको अगर वो गांव से टच नहीं रखते हैं तो गांव में जब जाते हैं तो आमतौर पर उन्हें दंगल, लगान, उस तरह की फिल्में लगती हैं जहां रियल गांव वाकई में नहीं दिखाया जाता है। तो रियल गांव और उनके मसले क्या हैं, उनकी प्रॉब्लम क्या है, उसमें आप कैसे फ़न ले सकते हैं, वो इस कहानी में आप जान सकते हैं। और जब जाएंगे, कहानी वाकई मज़ेदार है। आप शुरू से एंड तक प्रोमो देखें, उसका ट्रेलर देखें या लास्ट तक जाएंगे तो आपको बहुत मज़ा आएगा। अगर क्लाइमैक्स पे थोड़ा सा और काम हो गया होता, जहाँ फंसता है डायरेक्टर, वो रंगून में फंस गए थे, क्लाइमैक्स ढंग से नहीं कर पाए, पूरी फिल्म जैसा चाह रहे थे वैसा नहीं चल पाई। सेम Pataakha के साथ होता है, क्योंकि चरण सिंह पथिक ने तो बड़े सिंपल वे में क्लाइमैक्स कर दिया अपनी फिल्म की कहानी का, लेकिन यहाँ इंटरवल तक फिल्म में बहुत मज़ा आता है। सेकंड हाफ में फिल्म में क्लाइमैक्स के लिए उन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया है, मैं बताऊंगा नहीं, आपको खुद देखना पड़ेगा। अगर आपको वो क्लाइमैक्स का एक्सपेरिमेंट पसंद आता है तो वाकई आपको मज़ा आएगा, और शायद आप कहें कि नहीं उतना मज़ा नहीं आया, लेकिन ऐसा नहीं है कि आप उसे एकदम खारिज कर दें। तो कहानी में म्यूज़िक, जो फिल्म में म्यूज़िक है, तीन गाने ज़बरदस्त हैं, तीनों गाने आपको शायद पसंद आएंगे। Rekha Bhardwaj की आवाज़ में तेरो बलमा करके एक होली पे गाना फिल्माया गया है, एक सुखविंदर की आवाज़ में है ये।
ये कहानी असल में भारत पाकिस्तान के बीच की जो लड़ाई है उसको मैसेज देने की जो हमेशा Vishal Bhardwaj कोशिश करते हैं, सिंपल सी कहानी को उन्होंने बताया कि भारत पाकिस्तान की जो जंग है या जो आपस के रिश्ते हैं उनका उनका हल क्या है। और जो कहानी मैसेज देती है उनका हल है कि एक निश्चित टाइम फ्रेम में दोनों लोग आपस में जंग कर लें, युद्ध कर लें तो लंबी शांति हो जाती है। वही इस कहानी का मैसेज है। आप देखिए आपको कैसी लगती है, आप भी बताइए। मेरे हिसाब से इस फिल्म के लिए मेरी तरफ से तीन स्टार हैं। इस तरह की और खबरें, फिल्म रिव्यूज़ देखने के लिए देखते रहिए इंडिया न्यूज़। सब्सक्राइब करें इन खबर। थैंक यू, नमस्कार।